हमारा देश कृषि प्रधान देश है। सदियों से यहाँ पर किसान खेती करते चले आ रहे हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता कि किस टाइम पे कौन सी खेती की जाए जिससे हमें ज़्यादा मुनाफा देखने को मिले। बहुत सारे लोग परंपरागत खेती करते आ रहे हैं और उस खेती से उनके घर का खर्चा चलना भी मुश्किल हो जाता है। लेकिन दोस्तों, कुछ ऐसी फसलें भी हैं जिनको अगर आप सिर्फ एक एकड़ में भी लगा देते हैं तो भी आपकी फसल आठ नौ लाख रुपए की हो जाती है। तो आज के वीडियो में बने रहिए, हम आपको बताने वाले हैं एक ऐसी ही फसल के बारे में जो कि एक एकड़ में नौ लाख का उत्पादन आपको दे देती है। जी हाँ दोस्तों, वो फसल है Safed musli. Safed musli की मांग बहुत ज़्यादा हो गई है और पिछले कुछ सालों में इसकी खेती भी कम पैमाने पर की है किसानों ने, जिस वजह से इसका जो रेट है वो काफ़ी ज़्यादा हाई हो गया है। मार्केट में ये बारह सौ से लेकर के पंद्रह सौ रुपये प्रति किलो, यानी कि एक क्विंटल की बात करें तो डेढ़ लाख रुपए का ये मार्केट में सेल होता है। अभी आप सोच रहे होंगे कि मैं Safed musli ki kheti कैसे कर पाऊंगा, मुझे तो इसके बारे में कोई नॉलेज ही नहीं है। तो दोस्तों, सनराइज एग्रीलैंड एक कंपनी है जो कि दो दशकों से ज़्यादा टाइम से किसानों की सेवा कर रही है, उनको ट्रेनिंग प्रोवाइड करती है कि किस तरह से Safed musli ki kheti की जाए। तो अगर आप इसके बारे में सीखना चाहते हैं Safed musli को कैसे उगाया जाता है, तो इनके यहाँ पर समय-समय पर ट्रेनिंग प्रोग्राम चलाए जाते हैं और उसमें आप भाग लेकर के Safed musli ki kheti करना सीख सकते हैं। Safed musli के अलावा और भी अन्य औषधि फसलों की खेती करना भी सिखाया जाता है यहाँ पर। अभी आप सोच रहे होंगे कि Safed musli इतनी महंगी क्यों है, तो मैं आपको बता देता हूँ, Safed musli का इस्तेमाल तमाम तरह की दवाएं बनाने में किया जाता है, जिसलिए इसकी कमी होती जा रही है हमारे देश में। Safed musli को धौली मूसली के नाम से भी जाना जाता है। यह शरीर में किसी भी प्रकार से आई कमजोरी को दूर करने की क्षमता अपने अंदर रखती है। इसका उपयोग खांसी, अस्थमा, बवासीर, चर्म रोग, पीलिया, पेशाब संबंधी रोगों, लिकोरिया आदि के उपचार में इसका किया जाता है। हालांकि इसका प्रमुख उपयोग हेतु इसे सर्वाधिक प्रचारित किया गया है वह है नपुंसकता दूर करने तथा यौन शक्ति एवं बलवर्धक के रूप में। मधुमेह के उपचार में भी ये काफ़ी प्रभावी सिद्ध हुआ है। Safed musli को लगाने का सबसे अच्छा समय जून का महीना होता है। अभी समय चल रहा है तो आप इसकी खेती कर सकते हैं। बरसात के मौसम में होने वाली ये फसल है, इसमें कोई रोग बीमारी ज़्यादा आती नहीं है। तो दोस्तों, आप इसकी खेती के बारे में कुछ जानना चाहते हैं तो वीडियो की स्क्रीन पर हमने नंबर भी दिया हुआ है, आप यहां पर कॉल करके पूछ सकते हैं कि कब कब ट्रेनिंग प्रोग्राम यहां पर ऑर्गेनाइज किया जाता है और बीज इसका कहाँ से मिलेगा।
ये Safed musli की कंदों की छटाई हो रही है। Sunrise organic park Jaipur से हम बात कर रहे हैं। यहाँ Safed musli ki kheti का समय आ चुका है और Safed musli ki kheti के लिए जो प्लांटिंग मटेरियल है वह तैयार करके अब समय आ गया है कि उसको किसानों तक पहुंचाया जाए।
Safed musli को बरसात के मौसम में लगाया जाता है। आठ से नौ महीने की फसल होती है और आप इसको फरवरी, मार्च या अप्रैल तक खोद करके मार्केट में सेल कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप इसकी खेती के बारे में सीखना चाहते हैं, इसका बीज खरीदना चाहते हैं या फिर इसके बारे में ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो वीडियो के स्क्रीन पर मैंने जो नंबर दिया हुआ है, उस नंबर पे आप कॉल करेंगे तो आपको सारी जानकारी दे दी जाएगी। तो दोस्तों, आप भी Safed musli ki kheti करके अच्छा पैसा कमा सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि आपको आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे फिर किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।